दोस्तों मोस्ट welcome मेरे नई वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Ritika Roshan को लेकर, दीपिका को लेकर और बेसिकली Siddharth Annad को लेकर। दोस्तों ये कल्पना भी नहीं की थी कि इतनी बड़ी फिल्म बनाई जा रही है और 2024 की पहली ब्लॉकबस्टर फिल्म बताई जा रही थी। और कुछ लोग तो भाई इसको 1000 करोड़ भी फिल्म बता रहे थे, क्योंकि एरियल एक्शन फिल्म थी, नए सब्जेक्ट पर आधारित थी और सबको बहुत गहरी आशा थी कि Ritika Roshan है और 2 साल बाद भाई Ritika Roshan आ रहे हैं। ऊपर से दीपिका है जिनका स्टारडम काफ़ी बड़ा है और भाई Siddharth Annad है। और Siddharth Annad तो पता है कि उनको पता है कि किस प्रकार फिल्में हिट की जाती हैं, क्योंकि उन्होंने पिछले साल भी हिट करके दिखाई थी पठान। तो भाई यहाँ भी आशा थी, लेकिन भाई जैसा हमने सोचा था वो ऐसा कुछ हुआ नहीं। और फिल्म दोस्तों पता है कि आज सोलहवें दिन इसका जो कलेक्शन है, सबसे पुअरेस्ट कलेक्शन है दोस्तों, बहुत ही शॉकिंग कलेक्शन इस फिल्म का हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा तो हमने बिल्कुल भी कल्पना नहीं की थी कि इस फिल्म का ये हाल हो जाएगा और अपने सोलहवें दिन ये फिल्म इतना भाई पुअर कलेक्शन करेगी, जो कि बहुत ही शॉकिंग आंकड़ा है। भाई इतने पुअर कलेक्शन के आशा Siddharth Annad की मूवी, Ritika Roshan की मूवी, दीपिका की मूवी और एरियल एक्शन, देशभक्ति, काफ़ी कुछ हॉट सीन तक डाले गए, लेकिन कोई काम नहीं आया। ये सब भी भाई इस मूवी को डिजास्टर होने से नहीं बचा सके और फिल्म अपनी लागत को वसूल नहीं कर पाई। सबसे मेन बात यह है, हम बताते हैं कि सोलहवें दिन इस फिल्म ने भाई कितना कलेक्शन कर लिया है दोस्तों, सिर्फ 50 लाख। बहुत ही शॉकिंग कलेक्शन है इस फिल्म ने भाई, सिर्फ 50 लाख का कलेक्शन अपने सोलहवें दिन किया है। और टोटल कलेक्शन की बात करूँ Domestic Box office पर 188 करोड़ और बजट कितना है भाई 250 करोड़। तो भाई दोस्तों बहुत ही शॉकिंग है कि ये फिल्म Domestic Box office पर अपनी जो लागत है उसको भी वसूल नहीं कर पाई। तो दोस्तों ये एक बहुत ही शॉकिंग है कि Ritika Roshan इतना बड़ा स्टार माना जाता है और आ, उसके बावजूद भी ये फिल्म इतना अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई और दोस्तों फिल्म एक डिजास्टर साबित हो गई। और अब Ritika Roshan के पास वार टू बची है, जिससे हम आशा कर सकते हैं कि अच्छा खासा कलेक्शन करे। लेकिन भाई इस फिल्म का डूबना बहुत ही शॉकिंग है। आप क्या सोचते हैं इसके पुअर कलेक्शन को लेकर? अपनी राय जल्दी लिखिए कमेंट बॉक्स में।